आखिर ऐसा हम क्या करें कि हर रोज एक से दो ज्वाइनिंग हमारे पास आ जाए। दोस्तों जस्ट सोचिए कि अगर हर रोज एक से दो ज्वाइनिंग आपकी पर्सनल आ जाए तो गेम क्या बनेगी, आपका बिजनेस कहां पहुंचेगा। यह सवाल मेरे से किया है अमित कुशवाहा ने। अमित कुशवाहा ने लिखा है, ललित सर आखिर हम ऐसा क्या करें कि डेली एक से दो ज्वाइनिंग आए। तो अमित, ये वीडियो आपके कहने पर मैं बना रहा हूं और फ्रेंड्स ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से ये सारी चीज़ें लेकर आया हूं जो मैंने अपने 25 साल में सीखा है। जो लोग मुझे नहीं जानते, आपको अपने बारे में बता देना चाहता हूं, मेरा नाम Lalit Arora है और मैं पिछले 25 साल से network marketing इंडस्ट्री में काम कर रहा हूं और 25 सालों में मैंने बहुत बड़े-बड़े नेटवर्क्स बनाए और अभी मैं फुल टाइम ट्रेनिंग और कोचिंग करता हूं। ऊपर वाले के आशीर्वाद से हमने अपनी कम्युनिटी बनाई, एकेडमी बनाई है, KW academy, और हम ऑनलाइन कोचिंग देते हैं। दोस्तों अभी भी अगर आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिए। आइए अब इस टॉपिक पर चलते हैं कि आखिर हम ऐसा क्या करें कि हर रोज एक से दो ज्वाइनिंग आए। दोस्तों ऐसा देखिए, ऐसा पॉसिबल है। पहली चीज़ तो ये बता दूं, बहुत सारे लोगों को ये लग रहा होगा क्या ये पॉसिबल है। जी हाँ, this is very much possible. मैंने अपनी लाइफ में ऐसा किया है, मैंने लाखों लोगों की टीम्स बनाई और तब मेरा डेली का टारगेट यही रहता था कि मुझे पर्सनल ज्वाइनिंग्स निकालनी है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, डेली ज्वाइनिंग निकालना एक कला है, एक साइंस भी है और एक आर्ट भी है। <clears throat> लेकिन उससे पहले मैं दो लाइनें आपके लिए लिख कर लाया हूं, सुनना चाहेंगे? अगर अच्छी लगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना कैसी लगी ये लाइन। हर असंभव कार्य करने का एक ही तरीका है मेरे दोस्त, हर असंभव कार्य करने का एक ही तरीका है मेरे दोस्त, और उस तरीके का नाम है स्मार्ट वर्क के साथ कड़ी मेहनत। जी हां, ध्यान से सुन लेना और इस लाइन को लिख लेना, स्मार्ट वर्क के साथ कड़ी मेहनत। दोस्तों हम में से ज्यादातर लोग यही गलती करते हैं, उनको लगता है कि हम तो स्मार्ट वर्क करते हैं। अरे भाई स्मार्ट वर्क तो कर ही रहे हो, लेकिन स्मार्ट वर्क करने के साथ अगर कड़ी मेहनत कर ली तो वो जो स्मार्ट वर्क है वो हजार गुना ज्यादा बेनिफिट देगा। तो आइए दोस्तों इसी टॉपिक को हम आगे बढ़ाते हैं। नंबर वन, सबसे पहला काम आपको क्या करना है अगर आप डेली अपनी टीम के लिए, अपने लिए ज्वाइनिंग्स निकालना चाहते हैं, सबसे पहला काम करना है आपको अपनी लिस्ट को अपडेट करना है daily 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 daily. क्या आप हर रोज अपनी लिस्ट को अपडेट करते हैं या नहीं? दोस्तों बहुत सारे लोग एक बार लिस्ट बना देते हैं, बस वो लिस्ट चल रही है, फिर कहते हैं जी मेरी तो लिस्ट खत्म हो गई। अरे यार लिस्ट कभी खत्म हो ही नहीं सकती है। मुझे 25 साल हो गए, अभी भी मेरी लिस्ट में लोग हैं, लिस्ट कभी नहीं खत्म हो सकती। सो ध्यान रखिएगा, कैसे नहीं हो सकती? जब आप अपने ना आंखें और सॉरी आंखें, मैं यहां पर आंखें कर रहा था <laughs> जब आप अपनी आंखें खुली रखते हैं, अपने कान खुले रखते हैं और अपनी नाक खुली रखते हैं। आप कहेंगे यार ये क्या बोल रहा है ये आदमी। जी हाँ, दोस्तों, हमेशा अपनी आंखें खुली रखिए, अपने चारों तरफ देखिए कौन लोग हैं जो हमारे बिजनेस के लायक हैं। अपने कान खुले रखिए, सुनते रहिए कौन लोग इस तरह के शब्द बोल रहे हैं जो हमारे बिजनेस के लिए सूट करते हैं। और अपने नाक को हमेशा तैयार रखिए, आपको स्मेल आ जानी चाहिए कौन-कौन लोग हैं जो हमारे बिजनेस के लायक हैं। जी हाँ, हम तो स्मेल करते थे, राइट। सो ये वैसे एक हंसने की बात है, लेकिन यस, हमेशा अपने आंखें कान खुले रखें ताकि आपको पता चलता रहे आपके चारों तरफ, आपके 3-4 किलोमीटर के दायरे में कौन-कौन लोग हैं जो इस इंडस्ट्री के लिए बने हैं। तो सबसे पहले तो आपको अपनी लिस्ट हर रोज अपडेट करनी है। हर रोज रात को सोने से पहले एक या दो नाम लिखने तो ज़रूरी हैं, चाहे आपको इस इंडस्ट्री में कितना भी समय क्यों ना हो गया हो, क्योंकि लोग तो मिलते ही है ना। अरे भाई, आपको इस इंडस्ट्री में 20 साल हो गए या आपको इस इंडस्ट्री में 10 साल हो गए या 5 साल हो गए, क्या फर्क पड़ता है? क्या लोग पैदा होने बंद हो गए हैं? जी नहीं, लोग तो पैदा हो रहे हैं। तो आपकी लिस्ट क्यों नहीं बढ़ रही है? क्योंकि या तो आपके अंदर ईगो है, जितने लोगों की लिस्ट नहीं बढ़नी बढ़ रही ना, आप ये ध्यान रखना, या तो आपके अंदर ईगो है, आप किसी से बात ही नहीं करते हो। मैं बहुत बड़ा, मैंने ऐसे लीडर देखे, मैं नाम नहीं बोलूंगा, हम ना जब बचपन में रामलीला किया करते थे ना, तो दशहरे वाले दिन हम झांकियां निकालते थे, जहां पर कि मैं तो लक्ष्मण बनता था, लेकिन मैंने देखा है जो रावण और मेघनाथ होते थे वो ऐसे खड़े होते थे, ऐसे करके, और हंसते थे हा हा हा। लेकिन हमारे बीच में ऐसे बहुत सारे लीडर्स हैं जो रावण की तरह बिहेव करते हैं। वो इतनी ईगो में रहते हैं, वो किसी से बात ही नहीं करना चाहते, उनको लगता है कि मैं बहुत बड़ा लीडर बन गया। आप जिंदगी में कितने भी बड़े लीडर क्यों ना बन जाएं, आपको हर रोज अजनबी लोगों से बात करने की आदत डालनी चाहिए। और अगर आप ये आदत डाल लेंगे तो आपकी लिस्ट हर रोज बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। दूसरा पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, वो ये है, कम से कम आपको 5 इनविटेशन हर रोज करने हैं, 5 इनविटेशंस एवरी डे। अगर आप ये करते हैं, एक तो आपका इनविटेशन सुधर जाएगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपका डर निकल जाएगा। इनविटेशन के नए-नए तरीके खुद से आप इन्वेंट कर लेंगे जब आप इतने सारे इनविटेशन करेंगे। मैंने network marketing में दो तरह के लोग देखे हैं। पहले वो लोग जो बिल्कुल नए हैं, जिनको इनवाइट करने में डर लगता है, और दूसरे वो लोग जो पुराने हो गए हैं, जो इनवाइट करता ही नहीं है, उनको लगता है अब मेरी टीम इनवाइट करेगी। सबसे पहले आप देखिए आप इन दोनों में से कहां आते हैं। क्या आपको इनवाइट करने में डर लगता है तो भी आप गलत हैं, और अगर आप अपनी ईगो की वजह से इनवाइट नहीं कर रहे तो भी आप गलत हैं। आपको डेली इनविटेशंस करने होंगे, कम से कम 5 इनविटेशन हर रोज करेंगे तो स्पीड बनेगी, हर रोज 1 से 2 ज्वाइनिंग आएंगी। और नेक्स्ट अब मैं जो पॉइंट आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको हर रोज 2 से 3 प्लान करने हैं। कितने प्लान?
कितने? दो से तीन प्लान हर रोज करने हैं अगर आप डेली ज्वाइनिंग निकालना चाहते हैं। मर्जी आपकी है क्योंकि जिंदगी आपकी है। वो एक एडवर्टीजमेंट आती थी टीवी पर हेलमेट की, और वो लास्ट में यही बोलते थे मर्जी आपकी है क्योंकि जिंदगी आपकी है। मैं यहां पर यह बोलूंगा कि मर्जी आपकी है क्योंकि करियर आपका है। हर रोज दो से तीन प्लान दिखाने ही हैं। अगर आप ये प्लान नहीं दिखाएंगे दोस्तों तो आप समझ लीजिए आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला। आप कितनी भी ट्रेनिंग क्यों ना ले लो। मेरे से बहुत सारे हजारों लोग इंडिया के, आज लगभग हर कंपनी के लोग मेरी एकेडमी में ऊपर वाले के आशीर्वाद से सीखते हैं आकर। लेकिन मैं सबको एक ही बात बोलता हूं, आप कितना भी क्यों ना सीख लें, अगर आप इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो कोई रिजल्ट नहीं आने वाला। सो आपको डेली दो से तीन प्लान करने ही हैं अगर आप फुल टाइमर हैं। अगर आप network marketing इंडस्ट्री को फुल टाइम करते हैं, कम से कम दो से तीन प्लान हर रोज करने ही चाहिए। अगर आप इतने नहीं कर रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि फुल टाइम करने की आड़ में आप आलस कर रहे हैं। आप दुनिया को दिखाने के लिए फुल टाइमर हैं, लेकिन एक्चुअली में आप आलसी हैं, क्योंकि आप दो से तीन प्लान डेली नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों वो ये है कि आपने जब भी प्लान करना है ऑन द स्पॉट क्लोजिंग करने की आदत डालनी है। अब वो जमाना गया जब 24 से 48 घंटे के अंदर हम लोग फॉलो अप करेंगे, फिर हम फोन करेंगे, फिर हम मिलने जाएंगे। अरे यार आजकल लोग फोन भी नहीं उठाते बाद में। तो आपने वहीं पे प्लान करके वहीं पे क्लोजिंग करनी है। अगर आप जूम पे प्लान कर रहे हैं तो जूम पे ही क्लोजिंग करनी है। अगर आप आमने सामने प्लान कर रहे हैं तो आमने सामने ही क्लोजिंग करनी है आपको। क्लियर हो रहा है दोस्तों आपको? और लास्ट पॉइंट जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको कभी भी अपनी जरूरत नहीं दिखानी। दोस्तों इस जिंदगी में, इस दुनिया में जब भी कभी आप अपनी जरूरत सामने वाले को दिखाते हैं तो ज्यादातर लोग आपकी जरूरत का फायदा उठाते हैं। कभी भी अपनी जरूरत नहीं दिखानी। मेरी जरूरत नहीं है, ये जो प्लान मैं आपको दिखा रहा हूं ये आपकी जरूरत है, ये प्लान आपकी जिंदगी बदलेगा, मेरा बिजनेस तो बहुत अच्छा चल रहा है, ये एटीट्यूड होना चाहिए आपका। सो अपनी जरूरत नहीं दिखानी। जब आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे तो आप डेली एक से दो ज्वाइनिंग निकाल पाएंगे। ओके, क्लियर हो रहा है? लेकिन दोस्तों ये वही करेगा जिसके पास ड्रीम्स हैं, जिसके पास सपने हैं, जो अपने सपने पूरा करना चाहता है, ये वही कर पाएगा। और लास्ट में मैं दो लाइनें लिखकर लाया हूं। आजकल पता नहीं मुझे शायरी का बहुत शौक चढ़ा है, आपके लिए बहुत बढ़िया लाइनें लाया हूं, जरूर आप ध्यान दीजिएगा और ये किस तरीके से network marketing से रेलेवेंट है इसके बारे में सोचिएगा। शौक जिंदगी के अब जरूरतों में बदल गए, शौक जिंदगी के अब जरूरतों में बदल गए, थोड़ा बड़े क्या हुए हम कितना संभल गए। जी हां दोस्तों, पहले जमाने में जिनको शौक बोला बोला जाता था, अब वो जरूरत बन चुका है। पहले कारें हमारी शौक शौक हुआ करती थी, अब हमारी जरूरत बन गई है कि घर में एक कार होनी चाहिए। लेकिन हमें संभल के चलना होगा, हमें प्लानिंग करके काम करना होगा। और दोस्तों इस चीज को आप समझ लीजिए कि अगर आप डेली दो से तीन प्लान नहीं दिखाते हैं तो आप मेंटली network marketing कर रहे हैं, फिजिकली नहीं कर रहे हैं। आपको चेक भी मेंटली आएंगे, फिजिकली नहीं आने वाले हैं। मेरी टीम में ऐसे बहुत सारे लोग थे जो पूरा दिन मेंटली बिजनेस करते थे, फिर मैं ये करूंगा, फिर मेरी टीम बड़ी हो जाएगी, फिर मैं लाखों कमाऊंगा, फिर मैं करोड़ों कमाऊंगा। अरे यार, पहला प्लान तो शुरू कर। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा लगा, लाइक और शेयर का बटन मत जरूर दबाइएगा, मैं मत बोल रहा हूं, जरूर दबाइएगा, मत भूलना शेयर करना, कम से कम पांच लोगों को शेयर जरूर करना है आपने। और दोस्तों आप मेरे से किस टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मैं कोशिश करूंगा आपके दिए हुए टॉपिक पर आपके नाम के साथ वीडियो बनाऊं। सो टेक केयर, अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय।